सो हेलो दोस्तों, एक और नई वीडियो के साथ हम लोग आ चुके हैं। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही लिया होगा, हमने इस बार kaju katli बनाया है और बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके बोला था भाई kaju katli kaju katli, कितने सारे लोगों ने बोला, तो मैंने सोचा कि kaju katli की recipe आप सब के सभी के लिए अपलोड कर ही देता हूँ। वीडियो को लाइक करके वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और हाँ, बहुत आसान तरीका बताया है, मेरी खुद की recipe है ये, देखते रहिए वीडियो को।
दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। मैं हूं पवन और वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। मैं आपको halwai style recipes ऐसे न्यू डेली अपलोड करता हूं, तो आप मेरे चैनल को डेली चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट।
सबसे पहले kaju katli बनाने के लिए सबसे पहले ऑब्वियसली हमें kaju चाहिए। यहाँ पे बहुत सारे मैंने kaju लिए हैं, तो मैंने यहाँ पे ढाई किलो kaju लिया है। तो ढाई किलो kaju का मैं आपको बना के दिखाऊंगा और इसको आपने पूरी रात या फिर दो तीन घंटे के लिए भिगा के रख सकते हो। तो उसको भिगा के हम रखेंगे। कुछ लोग बिना भिगाए भी बनाते हैं, तो वो recipe भी मैं आपको सो आगे वीडियो में समझाऊंगा। तो इसको हम चलो पहले भिगा देते हैं। तो यहाँ पे मैंने भिगाने के लिए पानी लिया है और उसमें डालूंगा थोड़ा सा हाइड्रो पाउडर। हाइड्रो पाउडर जो होता है इसका जो कलर है वो थोड़ा सा और ब्राइट कर देगा और इसका जो काला वगैरह इसमें कुछ होगा कलर वो साफ़ कर देगा kaju का। तो यहाँ पे kaju को मैंने डाल दिया है और ये देखिए इसको भिगा के हम छोड़ देंगे। तो करीब दो तीन घंटे के लिए मैं यहाँ पे छोड़ देता हूँ। तो उसके बाद हम दो तीन घंटे के बाद देखते हैं इसको। तो ये देखिए जो हमारे kaju हैं बिल्कुल अच्छे से भीग चुके हैं और बिल्कुल ये फूल के डेढ़ गुना ज़्यादा हो चुके हैं और बड़े-बड़े लग रहे हैं फूलने के बाद ये। तो अब इसको क्या करना है, अपने मिक्सी में या फिर अच्छे से किसी भी ब्लेंडर वगैरह से अपने पेस्ट बना लेना है या फिर कहीं से बाहर से पिसवा सकते हो उसको। तो इसको पीसने के लिए थोड़ी बहुत ही फाइन पेस्ट हमें चाहिए। इसको पीसने के लिए बड़ी वाली मिक्सी का यूज़ करें। तो ये देखिए मैंने बिल्कुल फाइनली इसको पीस लिया है मिक्सी में डाल के। और हाँ, बहुत ही ज़्यादा बारीक पीसना होता है। और देखिए थिकनेस आप देख लीजिए, तो इससे थोड़ा सा थिक कम भी रहेगा तब भी चलेगा। देखिए बिल्कुल दाना नहीं है, मक्खन की तरह बिल्कुल पीसना है इसको, बहुत ही पीसने में ही बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ देखिए मैंने इसी में चीनी को मिक्स कर दिया है। अब इसमें हमने ढाई किलो kaju लिया था, तो ढाई किलो ही चीनी हम लेंगे, यानी कि जितना kaju है हमारे पास उतनी ही मैंने यहाँ पे चीनी डाला है। अब चीनी को अच्छे से मिक्स करेंगे इसी के अंदर पहले। तो पहले क्यों मिक्स कर रहा हूँ मैं चीनी, और ये आपको मैं आगे वीडियो में ज़रूर बताऊँगा, तो देखते रहिए। तो ये देखिए अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है चीनी को, बिल्कुल अच्छे से मैश कर लोगे। पहले मिक्स करने का मतलब यही होता है कि इसका जो चीनी है वो अच्छे से पिघल जाएगा, इसको वो चाशनी वगैरह बना के हम नहीं डालते इसमें। और बहुत इजी तरीके से आप जल्दी घर पे बनाना चाहते हो तो जैसे मिक्सी में चीनी और kaju का पेस्ट दोनों साथ में भी बना सकते हो, चीनी भी उसमें डाल दिया तो अच्छे से पेस्ट बन जाएगा। देखिए हमने इसको बिल्कुल मिक्स कर दिया है, तो अभी चीनी जो पिघल जाएगा धीरे धीरे करके। अब इसको हम कढ़ाई रखेंगे, तो कढ़ाई में हम इसको थोड़ा सा सेकेंगे बस। तो ये देखिए हमारे पास एक कढ़ाई है और उसको मैंने धो के बिल्कुल अच्छे से वॉश करके रख लिया है। थोड़ा सा बहुत लो गैस फ्लेम मैंने ऑन किया है। अब इसको डाल देंगे अपने जो kaju का पेस्ट है।
तो इसको डाल देते हैं। अब इसको बहुत ही धीरे धीरे करके हम इसको पकाएंगे, बस ओनली पंद्रह से बीस मिनट इसको पकाना है। तो इसको मैंने डाल दिया है। अब इसको आराम से भूनना है, बस थोड़ा थोड़ा करके भूनना है, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल धीरे धीरे, बिल्कुल धीरे धीरे ही भूने, क्योंकि इसमें अगर बिल्कुल भी थोड़ा भी अगर मान लो जल गया तो उसमें जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा और जले हुए की स्मेल आएगी। तो नीचे दोस्तों ये ध्यान रखें कि बिल्कुल भी जले ना, बस इतना आपने ध्यान रखना कि बिल्कुल ना जले। और हाँ, बिल्कुल आराम से भुने। तो देखिए हमारी जो चीनी है वो मेल्ट होनी स्टार्ट हो चुकी है। तो थोड़ा सा गीला गीला सा होने लग गया है, पहले थोड़ा सा टाइट था हमारा kaju का पेस्ट। तो कुछ लोग होते हैं जो इसमें बहुत कुछ डालते हैं, जैसे कि कई लोग इसमें मिलावट भी करते हैं और बहुत सारे लोग इसमें बताते भी हैं कि मिल्क पाउडर से हम डाल के बना लेते हैं, इसमें कुछ लोग खोया भी ऐड करते हैं। तो वो एक्चुअली रियल वाला kaju katli नहीं होता, लेकिन रियल वाला जो होता है वो ओनली kaju और चीनी ही होता है। तो देखिए हमने ओनली kaju और चीनी का डाला है और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हाइड्रो पाउडर मैं इसमें भी डाल देता हूँ ताकि जो कलर है वो थोड़ा सा अच्छा हो जाए। तो कलर पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान दिया जाता है हलवाई पे, हलवाई जो ध्यान ज़्यादा देते हैं कलर के लिए, क्योंकि इसका जो कलर है बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, बिल्कुल काला नहीं होना चाहिए और थोड़ा भी काला इसके अंदर नहीं होना चाहिए, इसीलिए थोड़ा सा हाइड्रो पाउडर मैंने डाल दिया। हाँ, इलायची का पाउडर भी डालूंगा थोड़ा थोड़ी देर बाद, जब इसको हम लास्ट में रेडी कर लेंगे तब। तो देखिए बिल्कुल हम इस तरह से भूनते रहेंगे तो करीब पंद्रह से बीस मिनट तक आपने भूनना है। और हाँ, बहुत लो फ्लेम होना चाहिए दोस्तों, बस फ्लेम के ऊपर ध्यान रखना। फ्लेम अगर तेज़ हुआ तो तुरंत जल जाएगा, क्योंकि kaju का जो पेस्ट है हमने कोई मिलावट तो किया नहीं है कि ये जले ना। कुछ लोग मिल्क पाउडर वगैरह मिलावट करके और या फिर खोया डाल देते हैं या फिर और कुछ डाल देते हैं, तो वो एक्चुअल में उतना टेस्ट नहीं होता, खोए का ही टेस्ट आता है ज़्यादा से ज़्यादा। kaju तो थोड़ा बहुत डाल देते हैं लोग, तो वो एक्चुअली फिर कस्टमर के साथ धोखा हो जाता है। लेकिन हम यहाँ पे हम कस्टमर को बिल्कुल रियल वाला चीज़ देंगे। तो इतने दिनों से आप लोगों ने बोला था kaju katli kaju katli, लेकिन किसी लोगों का ऑर्डर ही नहीं आ रहा था, इसलिए मैं बना नहीं पाया। तो आज हमारे पास ऑर्डर भी है और kaju katli को हम बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल परफेक्टली तरीके से बनाएंगे। तो देखिए बिल्कुल हमारा जो kaju katli है भुनना स्टार्ट हो चुका है और ये ऑलमोस्ट भुन चुका है। तो पता कैसे लगेगा ये देखिए, तो ये देखिए छोटा सा आपने एक टुकड़ा उठाना है, बिल्कुल हाथ में बहुत गरम-गरम लग रहा है, लेकिन आपको भी लगेगा, बहुत छोटा सा उठाएं और इसकी ऐसे गोलियां सी बना के देखें, बिल्कुल गोली जैसी इसको बना के देखें, हाथ में चिपक नहीं रहा, बिल्कुल अच्छे से मूव कर रहा है और इसकी जो गोली जैसी है वो बन रही है। और ये देखिए हाथ में बिल्कुल अच्छे से मूव कर रहा है, मतलब हाथ में चिपक नहीं रहा। तो इस टाइम पे ये बिल्कुल रेडी है। गैस का फ्लेम कर दे बंद, मैंने भी कर दिया बंद। अब इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दें या फिर खुद ठंडा करें। तो हाँ, इलायची पाउडर डाल देते हैं, मैंने आपको बताया था ना इलायची पाउडर लास्ट में डालेंगे। इलायची पाउडर डाल के यहाँ पे मिक्स कर देते हैं और इसको ठंडा करते हैं। हम इसको थोड़ा अच्छे से हिला हिला के ठंडा कर लें अच्छे से।
बीच बीच में हिलाते रहें तो ये ठंडा जल्दी हो जाएगा और इसको छोड़ दें या फिर पंखे के नीचे रख दें तो जल्दी ठंडा हो जाएगा। फ्रिज में नहीं रखना इसको। तो ये देखिए, तब तक के लिए हम रेडी कर लेते हैं। ये देखिए, हमारे पास एक टेबल है बढ़िया, तो इसको हमने बिल्कुल क्लीन कर लिया है और बिल्कुल सरफ से मैंने इसको धो दिया है टेबल को। इसी के ऊपर हम जो अपने kaju katli है इसी के ऊपर हम बनाने वाले हैं। तो देखिए, मैं आपको वाइट कपड़े से करके दिखा रहा हूँ, फिर भी बिल्कुल रेडी है। और ये देखिए, मैं थोड़ा सा अब ये ठंडा होने के बाद थोड़ा सा घी, देसी घी हाथ में लगा के थोड़ा सा इसको मैश कर लेता हूँ। तो थोड़ा सा जब मैश हो जाए ये बिल्कुल आटे की तरह आप तो गूंद सकते हो क्योंकि ठंडा हो चुका है। अभी भी ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ ये वाला, लेकिन आप ज़्यादा ठंडा भी कर सकते हो। मेरे पास तो टाइम नहीं है इसलिए नहीं कर रहा मैं। तो यहाँ पे तो बिल्कुल अच्छे से मैंने मैश कर लिया। अब इसके बाद ये देखिए, मेरे पास देसी घी है, तो देसी घी हम अच्छे से टेबल पे लगा देंगे। हाँ दोस्तों, डालडा वगैरह यूज़ ना करें इस टेबल पे लगाने के लिए, क्योंकि टेबल पे हम इसलिए लगा रहे हैं कि चिपके ना नीचे, या फिर आप जो थाली वगैरह होती है ना, थाली का बैक साइड यूज़ कर सकते हो उस पर बेलने के लिए इसको। तो इसके ऊपर अच्छे से मैं टेबल पे लगा देता हूँ देसी घी। तो डालडा यूज़ करोगे तो उसमें क्या होगी, डालडा की स्मेल आएगी और kaju katli का जो स्मेल होगा वो ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए देसी घी का ही यूज़ करें। और अगर नहीं है तो आप ऐसा करो, रिफाइंड का थोड़ा सा यूज़ करें, बहुत कम, बहुत कम यूज़ करोगे तो कोई स्मेल नहीं आएगी और रिफाइंड में कोई ज़्यादा स्मेल नहीं होती। तो मैंने देसी घी यूज़ किया है और देसी घी मैंने उसमें थोड़ा सा डाल भी दिया है, हाथ से मैश करते करते तो काफ़ी उसमें लग ही गया होगा। तो ये देखिए, अब मैंने इसको रेडी कर लिया है, बिल्कुल मैश करके मैंने रखा है यहाँ पे। और इसको हम बेलेंगे बिल्कुल टेबल पे पूरा फैला देंगे बिल्कुल बेल के। जो भी थिकनेस वगैरह रखना चाहो आप, जितना मोटा पतला बेल सकते हो उस टाइप से आप बेलिए। तो ये देखिए, मैंने बेलना स्टार्ट कर दिया है इसको इसको। तो इसको पूरे टेबल पे मैं फैला दूंगा। और हाँ, जो थिकनेस वगैरह, जो साइड्स वगैरह के जो बचेंगे या फिर जो इसमें से अगर एक्स्ट्रा बचा तो वो मैं किसी और बर्तन के ऊपर या फिर किसी और टेबल पे मैं डाल के इसको फैला दूंगा। तो ये देखिए, मैंने बिल्कुल अच्छे से इसको बेल दिया है और ये इस टाइम पे बिल्कुल रेडी है। तो इसको जो साइड्स है इसको मैं काट के निकाल देता हूँ। ये देखिए, तो इसको काट के निकाल देते हैं ताकि जो हमारे पास है बिल्कुल परफेक्ट वाला थिकनेस मिल जाए। और देखते हैं हमारे जो kaju katli है किस तरह से बनती है और बहुत ही बढ़िया बनने वाली है वैसे, क्योंकि काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, बहुत सारा इसमें टाइम लग गया बनाने में। तो इसको जहाँ मोटा है उसको हम बराबर कर रहे हैं, मोटा पतला सेट कर रहे हैं इसको बेलन से। तो ये देखिए, बिल्कुल अब से ये सेट हो चुका है, हमने टेबल पे अच्छे से फैला दिया है। अब इसमें क्या होता है कि जो हलवाई होते हैं इसमें एक और चीज़ लगाते हैं, एक सबसे ऊपर आप सभी को पता है कि क्या लगाया जाता है, तो इसके ऊपर चांदी का वर्क लगाया जाता है। तो अभी हम इसके ऊपर लगाएंगे। पहले इसका जो सेट कर लेते हैं कि कहाँ मोटा है कहाँ पतला है। थिकनेस देख सकते हैं आप किस इस, लेकिन इसकी जो कोई ज़रूरत नहीं है, आप जो मर्जी थिकनेस रख सकते हो, मोटी पतली जैसे आप खाना चाहो।
और ये देखिए मैंने गीला कर लिया है, जो अब अपना वाइट कपड़ा था एक, तो उसको मैंने गीला करके इसके ऊपर थोड़ा सा रगड़ देता हूँ ताकि जो हमारी चांदी का वर्क है वो चिपक जाए। तो देखिए गीला करने के बाद अब हम इसको चांदी का वर्क है वो लगा देते हैं इसको अच्छे से। तो देखिए बिल्कुल इसको पूरा अच्छे से भर सकते हो, या फिर इसको अगर ना भी लगाना चाहो, नहीं आपके पास तो रहने दो, इसको बिना लगाए भी खा सकते हो, सेम टेस्ट आएगा। ये तो बस डेकोरेशन के लिए होता है, इसका कोई टेस्ट वगैरह नहीं होता, ये तो बस देखने में अच्छा लगे। तो देखिए हमने लगा लिया है बिल्कुल, और ये बिल्कुल इस टाइम पर रेडी है। तो इसको अब हम कट करते हैं। तो ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिख रहा है तो इसको मैं पहले निकाल देता हूँ काट के। तो ये देखिए मैंने इसको काट दिया है। अब ये देखिए स्टार्टिंग से हम इसको काटते हैं। तो मैं अब इस टाइम थोड़ा सा ही काटूंगा, बहुत ज़्यादा नहीं काटने वाला, क्योंकि जिन कस्टमर्स के लिए ये बनाया है वो अभी शाम को इसको लेके जाएंगे, तो मैं शाम को कट करूंगा। अभी मैं आपके वीडियो के लिए यहाँ पे थोड़ा सा काट रहा हूँ, बस दो तीन लाइनें। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा काटा है। अब ये देखिए, तो दोस्तों बस ध्यान रखें, इसमें मैंने कोई भी मिलावट नहीं किया है, कोई खोया नहीं मिलाया और कोई इसमें दूध नहीं डाला है, मैंने कोई मिल्क पाउडर नहीं डाला, बिल्कुल ओनली kaju और चीनी ही है। और आपने देखा ही है कि मैंने सिर्फ इलायची पाउडर डाला है इसमें और देसी घी का यूज़ किया है। तो बिल्कुल प्योर ये बना हुआ है और बहुत सारे हलवाई के दुकान पे प्योर नहीं मिल पाता, तो इसलिए आप घर पे बना लें, इसलिए मैं आप सभी के लिए recipe शेयर कर रहा हूँ। तो देखिए बिल्कुल रेडी है। अब इस टाइप के पीसेस में कट कर लें या स्क्वायर्स में कट कर लें, जैसे मर्जी जो भी पीस आप कट करना चाहो वो कट कर सकते हो। तो ये थी kaju katli की recipe, आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में बताइए।
सो गाइज आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो मैं रोज़ ऐसे नई वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को डेली चेकआउट कर सकते हो।